ओके तो और मेरे भाई लोग कैसे हो, तो फिर से आ चुका हूँ आप लोगों के लिए bgmi की और भी एक कमाल की वीडियो लेकर। और भाई आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा कमाल का होने वाला है, क्योंकि भाई लोग आज की वीडियो में मैं भाई लोग आप लोगों को ग्राफिक्स सेटिंग बताने वाला हूँ। कौन सी ग्राफिक्स सेटिंग आप लोगों के लिए बेस्ट रहने वाला है एंड कौन सी ग्राफिक्स सेटिंग भाई आप यूज़ करके बंदों को भाई इजीली सपोर्ट कर सकते हो। कभी कभार भाई क्या होता है, लास्ट सर्कल में बंदे भाई घास फूस में लेटे रहते हैं, तो उन बंदों को सपोर्ट करने के लिए भाई कहीं ना कहीं एक भाई बेस्ट ग्राफिक्स सेटिंग की भाई जरूरत होता है। और ये वीडियो भाई सबके लिए होने वाला है, लो एंड डिवाइस वालों के लिए भी होने वाला है एंड भाई हाई एंड डिवाइस वालों के लिए भी होने वाला है। तो इस वीडियो को भाई आप थोड़ा सा भी स्किप मत करना, इस वीडियो से भाई आप लोगों को अच्छा खासा नॉलेज मिलने वाला है। तो फटाक से भाई इस वीडियो में सारे भाई मिलके एक एक लाइक कर दो। अब चलो भाई आप यहाँ पर देर बर्बाद नहीं करेंगे, फटाफट से भाई इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके तो भाई नॉर्मली लोग कौन सी ग्राफिक्स सेटिंग भाई सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, क्या आप लोगों को पता है? अगर आप लोगों को पता नहीं है तब भाई लोग मैं आप लोगों को बता देता हूँ। नॉर्मली भाई लोग सबसे ज़्यादा जो यूज़ करता है वो होता है भाई स्मूथ प्लस एक्सट्रीम। अब भाई आप जो मर्जी वो ग्राफिक्स सेटिंग यूज़ कर लो, लेकिन भाई जब आप मिड रेंज में रहोगे तब भाई आप देख सकते हो बंदे को आप ईजिली सपोर्ट कर सकते हो, भले ही भाई बंदा घास फूस में लेटे रहे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जैसे भाई आप बंदे के पास में जाते हो बंदा जो भाई यहाँ पे गायब हो जाता है। अब ये जो चीज़ है ना, आप जो मर्जी वो ग्राफिक्स सेटिंग भाई यूज़ कर लो, लेकिन कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला। भाई मिड रेंज में आप लोगों को बंदा दिखेगा, लेकिन जैसे आप क्लोज रेंज में आओगे बंदा भाई आप लोगों को बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा, क्योंकि भाई वहां पे घास फूस उग जाएगा, ठीक है। अब देखो भाई इस वाले ग्राफिक्स को लोग ज्यादा यूज नहीं करते, ठीक है, जिसका नाम है भाई balance plus extreme plus classic, ठीक है। तो ये भाई एकदम ही बेकार है, लेकिन फिर भी मैं भाई लोग आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ। आप सामने की तरफ देख सकते हो भाई एक बंदा लेटा हुआ है, ठीक है। अब मैंने इस वाले ग्राफिक्स को अप्लाई किया, लेकिन भाई ज्यादा कुछ दिख नहीं रहा है यहाँ से, ठीक है ना। यहाँ से देख सकते हो भाई कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा भाई, थोड़ा थोड़ा बस। लेकिन अगर आप भाई अचानक से भाई जाते हो, मतलब इस वाले रोड से अगर जाते हो, बंदा अगर इस तरीके से लेटे रहते हैं, आप लोगों को भाई पता भी नहीं चलेगा। तो देखो भाई ये वाला ग्राफिक्स तो हो जाता है भाई बेकार, तो इस वाले ग्राफिक्स को आप लोगों को यूज ही नहीं करना। तो चलो भाई मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि कौन सा ग्राफिक्स आप लोगों के लिए भाई बेस्ट रहने वाला है। ओके तो भाई अगर आपके पास 60 FPS device है, अगर आपके फ़ोन में भाई 60 FPS support करता है, तब इस वाले ग्राफिक्स सेटिंग को आप ट्राई कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा बेस्ट ग्राफिक्स सेटिंग है फॉर सपोर्टिंग एनिमी। अब इस वाले ग्राफिक्स को यूज़ करने के बाद भाई कुछ इस प्रकार का रिजल्ट भाई आप लोगों के सामने आने वाला है। यहाँ से देख सकते हो भाई एनिमी को मैं बहुत ही ज़्यादा ईजिली सपोर्ट कर पा रहा हूँ, लेकिन ये जो भाई ग्राफिक्स सेटिंग है ना, ये भाई थोड़ा सा हाई एंड डिवाइस के लिए है, एकदम भाई लो एंड डिवाइस के लिए नहीं है। और एकदम से अगर भाई आप पास से जाते हो तभी भाई आप लोगों को लगेगा कि हाँ भाई घास में कोई एक बंदा लेटा है। अब ये जो ग्राफिक सेटिंग है ना, ये भाई एकदम लो एंड डिवाइस वालों के लिए नहीं है। अगर भाई लोग आप इसे यूज करते हो आपका जो डिवाइस है वो भाई खतरनाक तरीके से लैग करने वाला है। अब भाई HD और HDR में भाई मेरे को ज़्यादा कुछ फर्क लगा नहीं, दोनों चीज़ भाई एक ही है। लेकिन इस चीज़ को मैं भाई आप लोग को एक बार पानी में करके दिखाना चाहता हूँ। अब भाई मैंने कर लिया ग्राफिक्स को HDR ultra और भाई कलरफुल, ठीक है। भाई पानी के पास आप देख सकते हो भाई पानी के नीचे एक बंदा है, लेकिन भाई ऊपर की तरफ से भाई बंदा जो है वो साफ साफ भाई दिख रहा है। अब भाई थोड़ा सा लो एंड डिवाइस वालों के लिए मैं भाई एक चीज़ बता देता हूँ, अगर भाई मानो कि पानी के आसपास भाई लास्ट सर्कल बन जाता है, ठीक है, तब भाई आप इस वाले ग्राफिक्स को भाई यूज़ कर सकते हो करके भाई अगर पानी के नीचे बंदा रहता है तब उन बंदों को भाई इजीली सपोर्ट करके भाई किल कर सकते हो।
अब भाई जो जो 30 FPS and भाई 40 FPS use करते हैं भाई उन लोगों के लिए मैं भाई एक बेस्ट ग्राफिक्स सेटिंग आप लोगों को बता देता हूँ। अब भाई ग्राफिक्स को आप लोगों को स्मूथ कर देना है एंड भाई फ्रेम रेट को भाई जितना हो सके, मतलब आपके फ़ोन में भाई जितना सपोर्ट करता हो भाई हाई अल्ट्रा एक्सट्रीम जितना सपोर्ट करता हो भाई उस पर आप लोगों को डाल देना है। एंड जो भाई मतलब वो है स्टाइल है उसको भाई आप लोगों को कर देना है कलर। अब भाई लो एंड डिवाइस के लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट ग्राफिक्स ये है और मैं भी भाई इस ग्राफिक्स को यूज़ करता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो भाई इस ग्राफिक्स को अगर भाई आप यूज़ करते हो तब भी भाई आप बंदों को इजीली सपोर्ट कर सकते हो। देख सकते हो भाई बंदा जो है वो भाई साफ साफ दिख रहा है। लेकिन इस वाले ग्राफिक्स में भाई एक दिक्कत है भाई, अगर पानी में बंदा रहता है तब भाई आप उस बंदे को सपोर्ट नहीं कर सकते हो। उसके लिए भाई आप लोगों को HD या फिर HDR ही भाई करना पड़ेगा। बाकी देखो जितने भी ग्राफिक्स सेटिंग है उनको भाई मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि भाई आप उनको यूज़ करो। जैसे कि भाई स्टाइल में भाई मूवी है, उसके बाद रियलिस्टिक है, इनको अगर मैं भाई यूज़ करता हूँ ना उसके बाद जो स्मूथ है वो है, तो इनको अगर मैं भाई यूज़ करता हूँ ना मेरे को लगता है मैं भाई पुराने ज़माने में आ चुका हूँ। और अगर भाई मैं भाई स्मूथ को यूज़ करता हूँ तब लगता है भाई चारों तरफ धुंधला धुंधला है। तो मेरे हिसाब से जो ग्राफिक्स सेटिंग आप लोगों के लिए बेस्ट है लो एंड डिवाइस वालों के लिए एंड भाई हाई एंड डिवाइस वालों के लिए, तो वो भाई यही है। इनको भाई आप यूज़ करो, अच्छा खासा गेम प्ले भाई आपका हो जाएगा, मतलब अच्छा खासा आप खेल सकते हो, आपका गेम प्ले भाई एकदम स्मूथ भी होगा। बाकी भाई आज के लिए बस इतना ही। इसी तरीके की और भी tips and tricks वाली वीडियो के लिए भाई हमारे चैनल को फटाफट से जाकर सब्सक्राइब करो एंड साथ ही साथ जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भाई ऑल पे कर दो। तो मैं मिलता हूँ इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए bye bye.
Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of